कुछ लोग जो ऐसे हैं कि जो अपने ज़ाती मुफाद के लिए जा रहे हैं, कुछ लोगों को डर और भय का माहौल जो तैयार करके बुलाया जा रहा है।
जो विधायक हैं वो भी नए नए लोगों की बात सुनते हैं। कि आप लोग भी जा रहे हैं Najib mulla से मुलाकात कर रहे हैं, लेकिन छिप छिप कर।
कि हम कभी बीजेपी की विचारधारा के साथ कभी नहीं जाएंगे। बीजेपी के साथ में रह के सीए एनआरसी का समर्थन करते हो। हाजी मलंग के ऊपर अगर हुआ तो सबसे पहले स्टैंड किसने लिया कि हमारा भी घोटाला कहीं बाहर ना आ जाए, हमको भी ईडी का समन ना आ जाए।
मैं हूं इस्लामुद्दीन खान और आप देख रहे हैं prahar times. Mumbra और कलवा के जो विधायक हैं जितेंद्र आव्हाड, उनके जो समर्थक हैं वो धीरे धीरे करके अब Najib mulla Ncp गुट में जो है वो शामिल हो रहे हैं। जो अजित पवार की गुट है Ncp, उसमें शामिल हुए हैं। आज भी मुम्ब्रा से कई ऐसे लोग थे जो विधायक जितेंद्र आव्हाड से जुड़े हुए हैं और वो अब जो है Najib mulla के साथ में जुड़ गए हैं, जिनको पदभार भी दिया गया है। शाकिर भाई, क्या बताएंगे आप, जिस तरह से एक के बाद एक लोग छोड़ छोड़ कर विधायक जितेंद्र आव्हाड को जा रहे हैं और Najib mulla के साथ मिल रहे हैं। आज भी रफ़ीक शेख और ऐसे उनके साथ में और भी कई लोग थे जो शामिल हुए जाकर वहाँ पर।
अस्सलाम वालेकुम इस्लामुद्दीन भाई, कि आपने बोला कि कुछ लोग जो है जितेंद्र आव्हाड साहब को छोड़ छोड़ कर जा रहे हैं, तो मैं जो लोग छोड़कर जा रहे हैं तो मैं ये पहले ये कहूँगा कि उनका एक उनका भी एक इतिहास है कि वो पहले किस पार्टी में थे, फिर किस पार्टी में थे, फिर किस पार्टी में थे और अब किस पार्टी में जा रहे हैं। तो जो आदमी वफ़ादार है होता है, पार्टी के साथ होता है, पार्टी की विचारधारा के साथ होता है, वो आदमी पार्टी को, पार्टी की विचारधारा को कभी छोड़ता नहीं। और जो अभी जैसा आप बता रहे हैं वो पेरेंट्स बॉडी के हैं, पेरेंट्स बॉडी के वो उनके पास कोई पोस्ट थी, मुझे उसके भी ये ये नहीं है, लेकिन बहरहाल हर किसी का हर किसी का अपना अपना मुफाद होता है, हर किसी को अपनी अपनी एक अपना डिसीज़न, अपना फ़ैसला लेने का हक है। और कि कुछ लोग जो ऐसे हैं कि जो अपने ज़ाती मुफाद के लिए जा रहे हैं, कुछ लोगों को डर और भय का भय का माहौल जो तैयार करके बुलाया जा रहा है, कुछ लोगों को कुछ लोगों जो है ख़रीद और फ़रोख्त का ये जो मामला चला है, तो ख़रीद और फ़रोख्त का मामला चलता है। और कुछ लोगों ने तो ऐसा है कि मतलब इन लोगों ने जो है कि एक मंडी जो बोलते हैं ना, बोली ऐसी लगा रखी है। तो बहरहाल जो भी जा रहे हैं, जाने वाले के लिए जो गए हैं उनके लिए खुशामदीद है। और रही बात जाने के लिए, अगर चंद लोग जा रहे हैं लेकिन अवाम अवाम जो है,
लोगों का ऐसा कहना है जो जा रहे हैं कि नए नए लोग आ रहे हैं जो पुराने लोगों को काम करने नहीं दे रहे हैं, उन्हें किनारे कर रहे हैं, और जो विधायक हैं वो भी नए नए लोगों की बात सुनते हैं, पुराने लोगों को इग्नोर कर रहे हैं।
नहीं नहीं, देखिए, इसके लिए एक मुहावरा आपसे मैं कहूँगा, इसका एक ही जवाब रहेगा, जब खाने मिले तो अंगूर अच्छे हैं, ना मिले तो अंगूर खट्टे हैं। इसके, इस मुहावरे का मतलब ये हुआ कि जब तुम जुड़े थे तो तुमको तो किसी ने ब, किसी ब, पार्टी और पोस्ट के लिए तो किसी ने रोका ही नहीं है ना कि तुम पार्टी के कार्यकर्ता हो तो तुम तो काम करोगे। तो अगर तुम नए, अगर नई पीढ़ी अगर कोई जुड़ रही तो अच्छी बात है कि एक परिवार, एक संगठन मजबूत हो रहा है, नए लोगों से जुड़ने से तो मजबूत हो रहा है। आज यंगस्टर जुड़ रहा है तो अच्छी बात है कि यंगस्टर का किसी किसी पार्टी के साथ जुड़ना बहुत आने वाले दिनों के लिए बहुत अच्छे संकेत है कि यंगस्टर जो है जागा है। जो जो यंगस्टर जो आज जो है अठारह साल, उन्नीस साल, बीस साल का जो यंगस्टर है वो जागरूक हो रहा है, अपना खुद से, हमारा खुद वोटिंग में आकर अपना नाम डला रहा है, अपना अधिकार, अपने हक का इस्तेमाल करना चाह रहा है, तो अच्छी बात है। तो उसमें किसी को किसी को एतराज़ होने की ज़रूरत नहीं, उल्टा तो उनको खुशी होना चाहिए कि यंगस्टर और नौजवान हमारी पार्टी से जुड़ रहा है, हमारे संगठन हमारी पार्टी को और मजबूती से और मज, और मजबूत कर रहा है। तो इसमें किसी को ये तो दरकिनार करने की बात ही नहीं है, ये तो हमारे लिए खुशी की बात है। और रही बात, देखिए कैसा है कि हमारे लीडर डॉक्टर जितेंद्र आव्हाड साहब हैं, उन्होंने अपना लोहा मनवाया है, kalwa mumbra में नहीं, महाराष्ट्र में ही नहीं, उन्होंने अपना लोहा जो है ना पूरे हिंदुस्तान में मनवाया है। जैसे कि आज अपोजिशन, जो अपोजिशन है, अपोजिशन खुद इस बात को मानता है कि अगर कोई वफादारी पार्टी के साथ, जो वफादारी और जो एक जो कहते हैं ना कि निष्ठावान कार्यकर्ता अगर कोई है तो वो डॉक्टर जितेंद्र आव्हाड है। डॉक्टर जितेंद्र आव्हाड के जैसा निष्ठावान कार्यकर्ता हमारी पार्टी में भी होना चाहिए, जो पार्टी के हर मुद्दे के ऊपर सबसे पहले और सबसे आगे पहल करता है और सबसे आगे उसका मुंह तोड़ जवाब देता है। तो ये तो उनका लोहा तो अपोजिशन पार्टी वालों ने भी माना है, उनका लोहा माना है। और रही बात ये जो बोलने की बात है, हम
ऐसा ऐसा भी कहा जा रहा है कि आप लोग भी जा रहे हैं Najib mulla से मुलाकात करने, लेकिन छिप छिप कर पर्दे के पीछे।
नहीं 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 नहीं, पर्दे के पीछे की मुलाकात हमारे मिलने और करने के पर्दे के पीछे की कोई बात नहीं है। जो भी मुलाकात है सबके सामने है, पीछे और आगे वाला तो अपना वो मिजाज ही नहीं है। और रही बात, हम वफ़ादार अपनी पार्टी से रहेंगे, वफ़ादार हम हमारी लोगों से, हमारे आवाम से रहेंगे। ये आवाम है वो हर कोई जान, आवाम सब जानती है कि हम कभी बीजेपी की विचारधारा के साथ कभी नहीं जाएंगे। अभी जैसे दो दिन कुछ एक प्रोग्राम हुआ, उनके कुछ प्रोग्राम के अंदर अब किसी लीडर ने कहा वो बीजेपी अच्छी, वो बीजेपी अच्छी। तो मेरा सवाल है उनसे, क्या वो वही बीजेपी अच्छी जो हमारी शरीयत के अंदर, हमारी शरीयत के अंदर जो मदाखलत करती है, हमारी शरीयत में इंटरफेयर करती है, कि हमारी शरीयत के अंदर उन्होंने ट्रिपल तलाक पर उन्होंने उन्होंने इंटरफेयर किया, बुरखा बैन उन्होंने लगाया, तुम्हारा ट्रेनों के अंदर ट्रेनों के अंदर हमारे लोगों के ऊपर मारा गया, वो सी ए ए एन आर सी, क्या ये उसके लिए बीजेपी अच्छी है? मेरा उनसे ये सवाल है कि आप बिल्किस बानो का जो आज बिल्किस बानो का जो बिल्किस बानो का जब ये सब सब सारी चीज़ें हुई तो क्या आप उस बात का भी समर्थन करते हो? बीजेपी के साथ में रहकर, बीजेपी के साथ में रहकर सी ए एन आर सी का समर्थन करते हो, ट्रिपल तलाक का समर्थन करते हो, और बुरखा बुरखा हिजाब के ऊपर समर्थन करते हो? और जहाँ पर इन सब चीज़ों के ऊपर अगर किसी लीडर ने अपनी बेबाकी से अगर अपनी बात को रखा है तो उस शख्स का नाम है डॉक्टर जितेंद्र आव्हाड, कि जिन्होंने ने इस हर मुद्दे के ऊपर, माइनॉरिटी के हर मुद्दे के ऊपर जो है अपनी बात को बेबाकी से रखा है। अभी जैसे कुछ दिन पहले यहाँ पर जो यात्राएं निकाली गई और यहाँ पर शील्ड टाइगर में कुछ प्रोग्राम हुआ था, उस पर भी जो हेट स्पीच जो किया गया, तो सबसे पहले स्टैंड किसने लिया? हाजी मलंग के ऊपर अगर हुआ तो सबसे पहले स्टैंड किसने लिया? ट्रेन के अंदर ट्रेन के अंदर जब गोलियां चली तो सबसे पहले स्टैंड किसने लिया? बिल्किस बानो केस की जब हाई कोर्ट ने, गुजरात हाई कोर्ट ने जब उसके ऊपर अपने सुनवाई हुई तो उसके ऊपर सबसे पहले स्टैंड किसने लिया? ये इन सारी चीज़ों के ऊपर सबसे पहले स्टैंड लेने वाले डॉक्टर जितेंद्र आव्हाड ही थे। आगे ये आज अगर ये बोलते हैं कि बीजेपी अच्छी, तो फिर मेरी नज़र में तो मेरी नज़र में ये सारी जिन चीज़ों को जिन चीज़ों के ऊपर बीजेपी ने जो है हमारे हमारी शरीयत के अंदर जो इंटरफेयर किया, हमारी शरीयत में जो मदाखलत की है, तो इसका समर्थन भी फिर ये करते हैं, इसका समर्थन भी फिर ये लोग करते हैं, सीधा सीधा उनकी यही यही हो रहा है। और देखिए कैसा है कि जैसा आज वो आपने कहा कि अजित पवार अजित पवार गुट ने जो है, आपने कहा कि अजित पवार गुट के उसमें गए हैं, तो कैसा है कि एक नारा लगता है, गुरु के लिए हर चेला एक नारा लगाता है, एकच वादा अजीत दादा।
अब तो आप, आप लोग, आप लोग जो है, हाँ,
तो उनके ऊपर तो एक चल ही रहा था सत्तर हज़ार कोटी, फिर उसके बाद में बैंक घोटाला। तो जब चेले को लगा कि जब मेरे गुरु के ऊपर बैंक घोटाले का ईडी का आरोप लग रहा लगा है, तो कहीं मुझ पर भी तो बैंक घोटाले का आरोप ना लग जाए, तो उनको ये भी एक डर है कि हमारा भी घोटाला कहीं बाहर ना आ जाए, हमको भी ईडी का समन ना आ जाए, तो ये भी है।
एक आखिरी सवाल, उसे काफ़ी चर्चा तो है कि आप लोग भी जाकर मुलाकात कर रहे हैं, लेकिन फिर भी पूछ रहा हूँ, आप लोग जितेंद्र आव्हाड के साथ में ही रहेंगे या जैसे लोग जा रहे हैं इसी तरह से चले जाएंगे?
इस्लामुद्दीन भाई, इसके पहले भी आपने एक सवाल, यही सवाल आपने किया था, तो मैं आज आपके बात को, आज ये बात को आपको बता देता हूँ कि हम जैसे जितेंद्र आव्हाड साहब शरद पवार के साथ जुड़े हैं, उनके वफादार, उनके निष्ठावान है, उसी के साथ हम शानू पठान, उनकी टीम जो है जितेंद्र आव्हाड के साथ तन मन धन से जुड़ी है और आखिरी दम तक जो है हम जो है जितेंद्र आव्हाड के साथ ही हम जुड़े रहेंगे और उन्हीं के साथ उन्हीं की पार्टी में रहेंगे। हम हमारी विचारधारा के साथ में, जो विचारधारा हमारे महाराष्ट्र के अंदर जैसा हमेशा कहा जाता है शाहू फुले अंबेडकर की जो विचारधारा है, हम उस विचारधारा के साथ में हैं। हम बीजेपी समर्थन और बीजेपी की विचारधाराओं के पार्टी के साथ में हम कभी नहीं जाएंगे।
तो आपने सुना कि भले ही कुछ लोग विधायक जितेंद्र आव्हाड को छोड़कर जा रहे हो, Najib mulla का साथ दे रहे हो, लेकिन उसके बावजूद भी अभी भी कुछ जितेंद्र आव्हाड के कार्यकर्ता ऐसे हैं जो उन्हीं के साथ हैं और उनका कहना है कि वो हमेशा उन्हीं के साथ रहेंगे।